जेन साब बताएं सर आज का जेल स्टॉक बिल्गुल वेरे गुद मॉनिंग अनील जी वन्स अगेन और आज इन फैक्ट एक स्टॉक लाया हूं जो कि करेक्टेड अलरेडी करीब धाई परसेंट लगबग आज के खराम मार्केट में इंफैक्ट स्मॉल कैप मिट कैप में दो और हो है Lumix Auto Technologies और इस स्टॉक को काफी बर रेकमेंड किया और काफी बर रेकमेंड करने की रीजन भी है हर बार ये कंपनी इतनी ग्रोथ दिखा रही है और जब भी बहुत रिजल्स आते हैं काफी कंपनी में क्योंकि कंपनी का एक तो क्वालिफाइड मैनेजमेंट काफी प इनकी 26 manufacturing facilities है अलग-अलग 6 states में और strategically positioned क्योंकि आपका जो बाहर है उसके आसपास पहुंसना पढ़ता है और वैसा ही कुछ इन्होंने भी किया है तो यह लोग plastic बुक भी है और इन्होंने काफी अच्छा कुछ consolidation भी किया अपने subsidiaries का और कुछ इन्होंने scaling का भी किया operations में यह सारी चीज़े दिखती है नो करीव इनके global अब यह भी देखना होगा कि जिन्होंने capex किया है जिन्होंने growth किया है जिनको आगे जाके जैसे market का माहूल ठीक होगा तो फाइदा मिलेगा वैसा यह एक स्टॉक है अपने 200 डेमास के आसपास यह flirt कर रहा है इंफेक्ट यह 500 500 यही रेंज है बड़ मुझे ऐसा लगता है करेक्शन में भी बहुत जादा डाउंसाइड दिखती निया है फंडामेंटल्स पर भी अगर पी मल्टिपल्स देके तो सस्ता है इवी वाई इविट्टा में भी नौ टाइम सस्ता लगता है रिटेन और कैपिटल इंप्रोएंट सतरह ठारा पर सट है पिसले तीन साल में नए प्लांट सेट अप किये तो 38-37% की सेल्स की ग्रोथ है 22% की पिछले तीन साल में प्रॉफिट की ग्रोथ है और उससे भी बढ़िया जो मैं मार्जिंस में देख रहा था जो मतलब 8-9% 10% के लगबग रहता था इस मरीनों ने करीब 12-13% के लगबग पोस्ट किया है पहली बार पचास मदब 38 करोड का पैट था उसके साबने 52 करोड का पैट सेप्टेमबर में सो ओवराल एक स्ट्रॉंग ग्रोथ देने वाली और काफी फोकस्ट इन फैक्ट ऑन ग्रोथ तो और FIIs, DIs इसका भी अच्छा खासा इन में शेरोलिंग भी है तो मुझे लगता ह इस स्ट्रॉंग को बिल्कुल इस लेवल्स में ले और 630 का टार्गेट लगाए 630 के लेक्ष्ट के लिए लुमेक्स ओटो ट्रेक में करें खरीदारी यह हराई जैन साब की तरफ से आती ही आज एक ओटो इंसलिस्टों के जैन साब के जैन्स में इसमीच बाजार थुड़